Hello everyone, welcome to A W A family. देखो बेटा, मैट्राइसेस के ऐसे प्रॉब्लम पढ़ेंगे हम जो एडजॉइंट के ऊपर डिपेंड है। और इसके पहले आपने माइनर्स को फैक्टर्स के बारे में सुना था और इसके प्रीवियस क्लास में आपने टू बाई टू का मैट्रिक्स का एडजॉइंट निकाला था। अभी हम थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स का एडजॉइंट निकालेंगे। और एडजॉइंट निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, को फैक्टर तक सेम तरीके से जाना पड़ता है। बस आपको जो को फैक्टर्स मिलते हैं उसको एक मैट्रिक्स में लिखना पड़ता है जिसको हम को फैक्टर मैट्रिक्स बोलते हैं। और जो को फैक्टर मैट्रिक्स है उसका ट्रांसपोज लेने के बाद आपको एडजॉइंट मिलता है। कोफैक्टर मैट्रिक्स के बाद आपको एडजॉइंट मिलता है जब आप ट्रांसपोज लेते हो तो, ठीक है ना। सो यहाँ पे टोटल तीन प्रॉब्लम्स है, ए बी सी। उसमें से बी और सी आपको होमवर्क है, इसलिए मैंने बी और सी के आंसर्स भी लिख कर दिए हैं। बस आपको ए मैट्रिक्स के बारे में सोचना है। तो बेटा अब इस प्रॉब्लम में अगर सपोज आपको एडजॉइंट निकालना है थ्री बाई थ्री का, तो शुरुआत देखो कैसे करोगे। तो इसमें से ए जो पहला मैट्रिक्स है उसके बारे में मैं पढ़ा देता हूँ, और सिमिलरली आपको बी और सी के लिए खुद सॉल्व करना है। उसका एडजॉइंट जो आंसर है वो भी मैंने ब्लैक पेन से यहाँ लिख कर दिया हुआ है। चलो अब जो बेटा पहला <clears throat> प्रॉब्लम है उस मैट्रिक्स का पहले नामकरण करेंगे। अगर ऑलरेडी गिवन है नाम तो आप वही लिखना, नहीं है तो फिर आप आपके चॉइस से ले सकते हो। तो जनरली हम ए लेते हैं। चलो ये देखो एक ए मैट्रिक्स है। अब इसका एडजॉइंट निकालने के लिए सबसे पहले बेटा को फैक्टर्स निकालने पड़ते हैं, ठीक है ना। तो हम पहले को फैक्टर्स निकालेंगे और को फैक्टर निकालने का फॉर्मूला मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, जो कल हमने भी यूज़ किया था। A I J is equal to minus one raise to power I plus J और यहाँ आएगा साइड में यम आई जे। तो हे आजी इज इक्वल टू माजी असं नाही हुआ है वो बाई। हे A I J is equal to minus one raise to power I plus J into M I J. This capital A is cofactor, this capital M is minor. अब हम एक एक एलिमेंट का निकालेंगे। अगर ये मैट्रिक्स का साइज थ्री बाई थ्री है तो total nine elements are there. तो हम पहले ए वन वन का निकालेंगे। Minus one raise to power one plus one आएगा और यहाँ एम वन वन आएगा। अब माइनस वन के ऊपर अगर वन प्लस वन है तो वन प्लस वन टू होता है। Minus one raise to power two is positive. एक बात हमेशा याद रखना, ये तो बेसिक चीज़ है। माइनस वन के ऊपर अगर इवन पावर आएगा तो पॉजिटिव वन लिखना, और माइनस वन के ऊपर अगर ऑड पावर आता है तो माइनस लिखना है। चलो बोलो बेटा, एम आई जे का एम वन वन हो गया। अभी एम वन वन कैसे निकालते हैं? एम वन वन का मीनिंग है minor of first row first column, यानी ये जो मैट्रिक्स में ये वन दिखाई दे रहा है ये वन ही है जो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम में आ रहा है। तो जब बेटा इस वन का माइनर निकालते हो तो उस रो को उस कॉलम को कैंसिल करो, तो वन आ रहा है फर्स्ट रो में और फर्स्ट कॉलम में, कैंसिल करो, बचा हुआ लिख लो। तो फोर फाइव माइनस सिक्स और माइनस सेवन ऐसा बचेगा। टेक योर टाइम। इसको सॉल्व करोगे तो ये माइनस ट्वेंटी एट, बीच में होता है माइनस, लेकिन इस दोनों का मल्टीप्लिकेशन करोगे तो वो भी माइनस आने वाला है, इसलिए बीच में का माइनस और वो मल्टीप्लिकेशन करने के बाद आया हुआ माइनस मिलाकर हो जाएगा प्लस, तो यहाँ आ जाएगा thirty. Thirty minus twenty eight is equal to two. तो ये हो गया बेटा ए वन वन, ठीक है ना। चलो अब हम ए वन टू के बारे में सोचेंगे। तो minus one raise to power one plus two, तो यहाँ एम वन टू आ जाएगा। वन प्लस टू होता है थ्री, थ्री बोले तो ऑड, ऑड बोले तो माइनस, और एम वन टू बोले तो क्या, फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम का माइनर। फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम को कैंसिल कर दो, थ्री फाइव ज़ीरो माइनस सेवन।
सो माइनस और ब्रैकेट में माइनस ट्वेंटी वन और माइनस ज़ीरो, फाइनली आएगा पॉजिटिव ट्वेंटी वन। ये हो गया ए वन थ्री और A one two. A one two के बाद ए वन थ्री निकालेंगे और ए वन थ्री के लिए माइनस वन के ऊपर पावर वन प्लस थ्री लगाएंगे और यहाँ M one three, one plus three होता है four, four is E one, E one बोले तो प्लस और वन थ्री तो पहला रो और तीसरा कॉलम कैंसिल, तो यहाँ आएगा थ्री फोर ज़ीरो और minus six, three into minus six minus eighteen minus zero, तो यहाँ आ जाएगा माइनस एटीन। ए वन थ्री के बाद ए टू वन माइनस वन उसके ऊपर पावर टू प्लस वन और यहाँ M two one, two plus one three, three is odd, odd बोले तो माइनस, और एम टू वन बोले तो सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम डिलीट। अब सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम डिलीट करते हो तो zero minus one minus six minus seven, या माइनस ज़ीरो और ये माइनस सिक्स, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस सिक्स, कम ऑन। तो ये होगा बेटा ए टू वन। अब बेटा ए टू वन के बाद ए टू टू निकालेंगे, सो माइनस वन और पावर में टू प्लस टू आ जाएगा और यहाँ एम टू टू आ जाएगा। Two plus two four, four is E one, E one बोले तो प्लस और एम टू टू बोले तो सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम डिलीट करो, तो यहाँ वन माइनस वन ज़ीरो और माइनस सेवन, इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ माइनस सेवन और माइनस ज़ीरो आएगा, तो फाइनली आंसर माइनस सेवन मिलेगा। ए टू टू के बाद ए टू थ्री के लिए जाओ, सो माइनस वन और पावर में टू प्लस थ्री आएगा और यहाँ M two three, two plus three five, five बोले तो ऑड, ऑड बोले तो माइनस, और एम टू थ्री की बात करोगे तो सेकेंड रो और third column delete, second row और थर्ड कॉलम डिलीट करो तो यहाँ वन ज़ीरो ज़ीरो माइनस सिक्स।
यहाँ minus minus six minus zero आ जाएगा, तो फाइनली आंसर सिक्स आ जाएगा। ए टू थ्री के बाद A three one minus one, उसके ऊपर पावर थ्री प्लस वन और यहाँ M three one, three plus one four, four बोले तो पॉजिटिव। और एम थ्री वन के लिए थर्ड रो और फर्स्ट कॉलम डिलीट, तो ज़ीरो माइनस वन फोर और फाइव आ जाएगा, ज़ीरो प्लस फोर तो यहाँ फोर आ जाएगा। ए थ्री वन के बाद A three two minus one power में थ्री प्लस टू तो यहाँ एम थ्री टू आ जाएगा, three plus two five, five बोले तो माइनस, थर्ड रो और सेकेंड कॉलम डिलीट, तो वन माइनस वन थ्री और five, minus five into one five plus three, five plus three eight, सामने माइनस तो ये माइनस एट। ए थ्री टू के बाद ए थ्री थ्री तो माइनस वन और पावर में थ्री प्लस थ्री और यहाँ आएगा M three three, three plus three six, यहाँ पॉजिटिव। एम थ्री थ्री बोले तो third row third column delete, तो वन ज़ीरो थ्री फोर, तो four minus zero it will be four. All in all आप लोगों को बेटा यहाँ पे हर एलिमेंट का को फैक्टर्स मिल गए और ये जो M one one M one two दिखाई दे रहे हैं तो वो माइनर्स भी है, यानी को फैक्टर डिपेंड्स ऑन माइनर्स। यहाँ तक क्या गए। अब हम को फैक्टर का मैट्रिक्स बनाएंगे। को फैक्टर मैट्रिक्स, तो बोलो two twenty one minus eighteen six minus seven six four minus eight four. तो ये हो गया बेटा कोफैक्टर मैट्रिक्स। अब इसी मैट्रिक्स के भरोसे हमको एडजॉइंट मैट्रिक्स निकालना है, जिसको हम डिनोट ए डी जे से करते हैं। और जो कोफैक्टर का मैट्रिक्स होता है उसका हम ट्रांसपोज लेते हैं। इस प्रकार से। हैव अ लुक। सो जो रो में था उसको कॉलम में लिख लिया। टेक योर टाइम। अब बेटा आराम से ये पहला प्रॉब्लम ऑब्जर्व करो, क्योंकि आपको इसी को देखकर सेकंड और थर्ड खुद सॉल्व करना है। कम ऑन, ठीक है ना, करेक्ट आंसर है। कम ऑन। तो ये दूसरा तीसरा आप खुद ट्राई करना बेटा। ये था थ्री बाई थ्री का एडजॉइंट निकालना। और समझ लो जिसको एडजॉइंट आ जाता है तो समझ के चलो कि आपको फाइनल एग्जाम में चार मार्क्स तीन मार्क्स कंफर्म मिल गए, क्योंकि एडजॉइंट जिसको आ गया वही स्टूडेंट ए इनवर्स या फिर इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स निकालते हैं, निकाल सकता है। तो इसके प्रीवियस क्लास में मैंने आपको टू बाई टू का एडजॉइंट कैसे निकालते हैं वो बताया था। अभी जो हमारा थ्री बाई थ्री था उसका एडजॉइंट कैसे निकाल लेते हैं वो मैंने बताया है। इसके प्रीवियस क्लास में मैंने आपको टू बाई टू का एक करके दिया था और एक होमवर्क दिया था। यहाँ भी मैंने एक करके दिया है, दो होमवर्क दिए हैं। और ये खेल यहाँ ख़त्म नहीं होता है। जब आप नेक्स्ट टॉपिक पढ़ोगे तो यहाँ तक के जो आप पढ़े हो एडजॉइंट, कोफैक्टर, माइनर्स, ये सब चीज़ें इनवर्स निकालने के भी काम आती है। सो अल्टीमेटली आने वाले टॉपिक में प्रीवियस टॉपिक का रिवीजन होगा। जैसे मैंने कल आपको टू बाई टू के लिए एक शॉर्टकट बताया था, वैसे थ्री बाई थ्री का एक साइन का शॉर्टकट देख लो अकॉर्डिंग टू द पोजीशन। बेटा ये वन वन वाला है तो पॉजिटिव आएगा। अब देखो ना, ये जो मैंने यहाँ माइनर के सामने लिखे हुए साइंस है वो अगर देखते हो डिटर्मिनेंट के आगे वाले, तो plus minus plus minus plus minus plus minus plus इस प्रकार से होते हैं। ठीक है, चलो हाँ सर हमको यहाँ तक के समझ में आ गया। अब बेटा इसके आगे का और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है inverse of a matrix. This is the most most important concept. Have a look, पढ़ो इसको। Steps to calculate inverse of a matrix.
ये टॉपिक आपको चार मार्क्स हंड्रेड परसेंट देगा, याद रखना सब लोग, ठीक है ना। और इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स को निकालने के लिए क्या स्टेप्स है ये आपकी आंखों के सामने है। पहला है, अगर सपोज एक ए मैट्रिक्स गिवन है और उसका आपको इनवर्स निकालना है तो सबसे पहले आपको फाइंड मॉड ए करना पड़ता है। मॉड ए बोले तो determinant of A. Determinant of A निकालने के बाद दो चीज़ें हो सकती है। एक तो वो डिटर्मिनेंट का value not equal to zero आएगा। अगर डिटर्मिनेंट का value not equal to zero आता है तो उस मैट्रिक्स को नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स बोलते हैं। अगर डिटर्मिनेंट का value not equal to zero आता है तो जिस मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट का value not equal to zero हो वो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर होता है और उसका ए इनवर्स एग्जिस्ट होता है। वही दूसरा केस है कि अगर डिटर्मिनेंट का वैल्यू ज़ीरो आता है तो वो मैट्रिक्स सिंगुलर होता है और उसका ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होता है, ठीक है। तो ये पहली बात है। और ए इनवर्स एग्जिस्ट होगा तो ही आगे बढ़ोगे, और A inverse does not exist है तो फिर आगे बढ़ने का सवाल ही नहीं आता है। पॉइंट टू बी नोटेड। दूसरा स्टेप देखो क्या है, फाइंड अगर इनवर्स एग्जिस्ट है तो फिर ये आगे जाएंगे हम। तो ये बात याद रखना, follow this step if A inverse exist, otherwise पहले स्टेप में प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। तो फाइंड कोफैक्टर्स, जैसे आपने प्रीवियस प्रॉब्लम में कोफैक्टर्स निकाले वैसे निकाल लेना, और उस कोफैक्टर्स के भरोसे मैट्रिक्स ऑफ कोफैक्टर्स बना लेना, यानी कोफैक्टर का एक मैट्रिक्स बनेगा। फिर उसके बाद तीसरा स्टेप है फाइंड एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स, और एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स बोले तो क्या, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर मैट्रिक्स, यानी जो कोफैक्टर मैट्रिक्स आएगा उसको सिर्फ ट्रांसपोज लेना पड़ेगा तो आपको एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स मिल जाएगा। और लास्ट स्टेप है find A inverse by using formula, और ए इनवर्स निकालने का फॉर्मूला आपकी आंखों के सामने है। A inverse is equal to, हे आजपासून मस्तकावर लिहून ठेवा आपापल्या, म्हणजे कमीत कमी समोरच्याच्या वाचाच्या कामात तरी पडल, कि A inverse is equal to one upon mod A bracket में एडजॉइंट ऑफ ए। अब आप में से कुछ स्टूडेंट को शायद सवाल था कि सर मॉड ए का वैल्यू अगर ज़ीरो है तो ए इनवर्स एग्जिस्ट क्यों नहीं होता है? क्योंकि बेटा ये जो फॉर्मूला है जिसको मैंने बॉक्स बनाया, वहाँ सोचो अगर मॉड ए के जगह मैं ज़ीरो रख दूँ तो ये वन अपॉन ज़ीरो हो जाएगा, अगर मैं मॉड ए के जगह ज़ीरो रख दूँ तो ये वन अपॉन ज़ीरो हो जाएगा, और एनी टर्म अपॉन ज़ीरो आता है तो उसका मीनिंग है नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड का ही दूसरा नाम है इन्फिनिटी और उसका ही दूसरा नाम है डज नॉट एग्जिस्ट। इसलिए बेटा अगर मॉड ए ज़ीरो होता है तो यहाँ वन बाय ज़ीरो, इसका मतलब वो इनफाइनाइट, ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं रहेगा। हाँ, मॉड ए अगर नॉट इक्वल टू ज़ीरो है तो इट, इट इज़ सॉल्वेबल, ठीक है। तो अभी हम यहाँ से आगे ये क्लास में और नेक्स्ट क्लास में definitely inverse of a matrix के ही प्रॉब्लम देखेंगे। और एक बार अगर एक कंसेप्ट क्लियर हो गया आपको तो फिर आने वाले दिनों में आप जब भी इनवर्स को देखोगे तो आपको कंफर्टेबल फील होगा। चलो तो उसमें से एक क्वेश्चन आपकी आंखों के सामने, find A inverse if A is equal to एक मैट्रिक्स गिवन है और ये मैट्रिक्स का साइज टू बाई टू है। फिलहाल मैं आपको टू बाई टू का इनवर्स कैसे निकालते हैं वो बता देता हूँ, और उसके फिर नेक्स्ट क्लास से हम लोग थ्री बाई थ्री वाले भी पढ़ेंगे। सो यहाँ देखो गिवन क्या करोगे, पहले ए इज इक्वल टू ये जो भी मैट्रिक्स गिवन है उसको आप लिख लोगे minus three two one five इस प्रकार से। ये तो मैट्रिक्स आपको गिवन है और अकॉर्डिंग टू द प्रोसीजर आपको सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है। तो बेटा इस मैट्रिक्स का हम डिटर्मिनेंट देखेंगे कितना आता है। करो solve, minus three into five minus fifteen, one into two two, बीच में होता है माइनस, आंसर आ रहा है माइनस सेवनटीन। तो आप ही बताओ मॉड ए का जो वैल्यू आया क्या वो ज़ीरो आया या नॉट इक्वल टू ज़ीरो? तो यहाँ पे नॉट इक्वल टू ज़ीरो आया। देयरफॉर मैट्रिक्स क्या हो गया, मैट्रिक्स हो गया नॉन सिंगुलर, मैट्रिक्स हो गया नॉन सिंगुलर। और जो मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर होता है उसका इनवर्स एग्जिस्ट होता है, उसका इनवर्स एग्जिस्ट होता है, ठीक है ना। चलो ये हो गई बात इनवर्स की, कि यहाँ से ग्रीन सिग्नल मिल गया कि इनवर्स एग्जिस्ट है। वही अगर मॉड ए का वैल्यू ज़ीरो आता तो मैं यहाँ पे लिखता था सिंगुलर मैट्रिक्स और नीचे लिखता था A inverse does not exist, point to be noted. चलो अब हम निकालेंगे को फैक्टर्स। क्या निकालेंगे? को फैक्टर्स। चलो पहले ए वन वन, पहला रो पहला कॉलम। अब जो बेटा कल के क्लास में या अभी जो आपने इसके प्रीवियस प्रॉब्लम में देखा था minus one raise to power one plus one, उतना तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। अब उतना आप खुद भी समझ सकते हो। मुझे बताओ ना, वन वन बोले तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो वन प्लस वन क्या आएगा? वन प्लस वन टू आएगा, टू ई वन है, ई वन है तो यहाँ प्लस आएगा, और यहाँ एम वन वन होता है, M one one. So M one one बोले तो क्या, first row first column delete करो, first row first column delete होगा तो यहाँ पे फाइव बचेगा, तो पॉजिटिव फाइव। ए वन वन के बाद ए वन टू, अब वन प्लस टू कितना होगा? Three, three is odd, odd बोले तो माइनस। फर्स्ट रो और second column, first row second column को डिलीट करोगे तो सिर्फ वन बचेगा और सामने माइनस। ए वन टू के बाद A two one, A two one, second row first column. क्योंकि देखो ना आप हर एक एलिमेंट को देखो ना, ए वन वन बोले तो ये माइनस थ्री का कोफैक्टर निकाला, ए वन टू बोले तो इस टू का कोफैक्टर निकाला, ए टू वन बोले तो आप वन का कोफैक्टर निकाल रहे हैं। तो टू प्लस वन कितना, थ्री, थ्री बोले तो ऑड, ऑड बोले तो माइनस। सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम डिलीट करो, सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट करोगे तो ए टू वन आएगा। उसके बाद A two two, A two two बोले तो two plus two four, four बोले तो ई वन, ई वन बोले तो plus. Second row second column को डिलीट करो तो यहाँ पे माइनस थ्री आ रहा है, क्या आ रहा है, minus three. So plus into minus three, plus into minus three, minus three हो जाएगा। ऑल इन ऑल बेटा आपने हर एलिमेंट का निकाला है कोफैक्टर। तो देयरफॉर अब हम निकालेंगे कोफैक्टर का मैट्रिक्स। तो जो भी आपने कोफैक्टर्स निकाले उसको इसमें लिख लेते हैं। पहला प्लस फाइव बोले तो फाइव, दूसरा यहाँ माइनस वन, यहाँ माइनस टू और यहाँ माइनस थ्री। ये हो गया सिर्फ कोफैक्टर मैट्रिक्स। कोफैक्टर मैट्रिक्स के बाद हम निकालते हैं एडजॉइंट उस मैट्रिक्स का। और कोई भी कोफैक्टर मैट्रिक्स के भरोसे एडजॉइंट निकालना बहुत सिंपल है, बस जो रो में है उसको कॉलम में लिख लेना पड़ता है। देख लो, तो जो रो में था बेटा उसको कॉलम में लिख लिया, या फिर जो कॉलम में उसको रो में लिख लो। सो कोफैक्टर मैट्रिक्स के भरोसे एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स निकाल लिया। और एक बार अगर आपको <clears throat> एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स मिल गया तो आगे तो बहुत सिंपल है। अब हम निकालेंगे ए इनवर्स, और ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या, one upon mod A into adjoint of A, one upon mod A into adjoint of A. और एडजॉइंट ऑफ ए का वैल्यू क्या आया, माइनस सेवनटीन आया। क्या आया, माइनस सेवनटीन। और एडजॉइंट ऑफ ए तो आपने अभी अभी निकाला, five minus two minus one और माइनस थ्री। हाँ, इसके आगे वैसे सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जनरली कुछ स्टूडेंट जो मैट्रिक्स के बाहर निगेटिव होता है, अगर निगेटिव आता है तो उस निगेटिव के वजह से हर एक का साइन चेंज कर देते हैं तो इस प्रकार से आएगा। तो आपने माइनस से नहीं की, नहीं भी किया मल्टीप्लाई तो भी करेक्ट है <clears throat> और किया तो भी बराबर है। तो ये बहुत सिंपल सी बात थी बेटा। तो यहाँ पे हमने इस टू बाई टू मैट्रिक्स का एक इन्वर्स निकाल लिया है और इतने ही सिर्फ ज़रूरी स्टेप है। ये क्वेश्चन आएगा तो आपको दो में से दो मार्क्स ज़रूर मिलेंगे। अब मैं आपको एक शॉर्टकट पढ़ा देता हूँ कि अगर सपोज़ टू बाई टू का मैट्रिक्स का आपको शॉर्टकट में अगर ए इनवर्स निकालना है तो कैसे निकाला जाता है। तो ए बी सी डी ऐसे चार एलिमेंट्स और इसका ए इनवर्स निकालना बहुत सिंपल है। वैसे आपने प्रीवियस क्लास में टू बाई टू का एडजॉइंट निकालने का <clears throat> शॉर्टकट देखा था, वैसे बेटा आप आज A inverse two by two का शॉर्टकट कैसे निकालते हो देखो। नो डाउट ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या है, वन अपॉन मॉड है। <clears throat> तो ये जो A D minus B C दिखाई दे रहा है वो वही है determinant of A, A D minus B C. और साइड में लिखोगे एडजॉइंट ऑफ ए का शॉर्टकट, तो एडजॉइंट ऑफ ए का शॉर्टकट क्या था, डी और ए इंटरचेंज, डी और ए इंटरचेंज और बी और सी के साइन चेंज, डी और ए को इंटरचेंज और बी और सी के साइन चेंज <clears throat> ऐसे आएगा बेटा। लगे तो आप इस एग्जाम्पल के साथ टैली करके देखो। ये जो हमारा मैट्रिक्स था फिलहाल उसके element minus three two one five ऐसा था। इसका अगर आप ए इनवर्स निकालते हो according to this shortcut formula तो one upon A D minus B C करके देखो आप, three in minus three into five minus fifteen, one into two two बीच में होता है माइनस, उसके बाद इसको इंटरचेंज फाइव इधर जाएगा, माइनस थ्री इधर आ जाएगा, ये इसके साइन चेंज तो ये माइनस टू और ये माइनस वन, सिर्फ डी और ए एक्सचेंज हो जाते हैं और बी और सी के साइन चेंज हो जाते हैं। ऑल इन ऑल इसको अगर आप अच्छे से देखते हो तो डिनोमिनेटर में माइनस फिफ माइनस सेवनटीन आएगा और माइनस सेवनटीन को अगर यहाँ पॉजिटिव सेवनटीन लिखते हो तो फिर अंदर के हर एक के साइन चेंज करने पड़ेंगे। और देख लो बेटा यही आंसर है, that's it. So it's quite simple, बहुत इजी प्रॉब्लम था। आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करो और इसी से रिलेवेंट मैं आपको एक प्रॉब्लम होमवर्क के लिए देता हूँ। जैसे बेटा मैंने पहला पढ़ाया वैसे आप नेक्स्ट प्रॉब्लम खुद करके देखो। एक ये वाला।
ये दोनों प्रॉब्लम आपको होमवर्क है, इसके आंसर्स लिख कर देने की ज़रूरत नहीं क्योंकि आप शॉर्टकट से उसको क्रॉस चेक भी कर सकते हो। सो बेटा आज आपको ये सारे प्रॉब्लम्स को अच्छे से लिखना है, ये जो स्टेप्स लिख कर दिए इन्वर्स निकालने के उसको अच्छे से पढ़ना भी है, याद भी रखना है, लिखना है, और सारे होमवर्क सॉल्व करके मुझे उसके फ़ोटोज़ व्हाट्सअप करने हैं। और जो ये रेगुलर कर रहे हैं वो बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं, और जिन्होंने अभी तक के क्लास ज्वाइन नहीं किया उनको फटाफट बोल लो क्लास ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि बेटा नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाएगा। ये सारी चीज़ें आपकी लाइफ में कभी ना कभी ज़रूर काम आएगी। दूसरी के, दूसरी बात, एग्ज़ाम रहेगा तो उसके लिए तो आप ये हेल्पफुल रहेगा ही रहेगा। ऑनलाइन भी एग्ज़ाम रहेगा तो आपको कंसेप्ट तो पता होनी चाहिए, कंसेप्ट पता है तो आप ऑनलाइन एग्ज़ाम भी एम सी क्यूज़ पैटर्न में इसका कंसेप्ट यूज़ करके ही सॉल्व कर सकते हो। और ये जो मैं शॉर्टकट्स वगैरह बताता हूँ वो उसके लिए हेल्पफुल है। Okay, so this is all about today, thank you very much.